हम लोग यहां पर सिखने वाले हैं कि redox reaction में balancing जो है half reaction method से basic medium में कैसे करें कैसे प्रततलेगा कि medium basic है या तो reaction के बायं स्रड में या दायं स्रड में OH- लिखा रहेगा या फिर reaction के उपर में लिखा रहेगा या तो लिखी देगा कि medium जो है आपका basic है एक पर identify कर लिया कि medium basic है तो इसको कैसे iron electron method यहां friction से balance करें तो पहला step पूरे reaction को वैसे ही balance करेंगे जैसे कि acetic medium में ही ओ रहा है पहला step यह है कि acetic medium में जैसे आपको मैंने balance करना सिखाया वैसे ही पहले balance कर लो अर्थात पूरा का पूरा reaction ऐसे balance कर लो जैसे कि यह एस्टीटिक मीडियम में ही हो रहा है तो कैसे सिखाया दो बैई एस्टीटिक मीडियम में अगर बैलेंस करना है पहले तो क्या सिखाया था identify करो किसका oxidation और किसका reduction यहां i2 एक ही रिक्षेंट से और प्रोड़क्ट आई माइनस और आयो त्री माइनस से एक ऐसा कैस है जिसमें की iodine का ही oxidation भी हो रहा रहा और रहा लिएक्षेंट का मौलेक्टियूल में और उसी की ब्रेग्षान भी हो तो यहां यांशी सिखेंगे के डिश प्रपोर्शनेशन को हम में हैं और क्या करोगे यह जो आइउ-डीन है इसको एक बार नहीं बलकि दो बार लिख लोगे और फिर identify कर लिया कुछ जो I2 है वो I- में convert हुआ और कुछ जो I2 है वो convert हुआ IO3 माइनस में अगर ध्यास से देखो तो यह जो I2 I- में गया इसका reduction हुआ और यह जो I2 IO3 माइनस में गया जिसमें की oxidation state plus 5 हो गया 0 से इसका oxidation हो गया अब तो बड़े आराम से लिख सकते हैं दो हाफ रिक्षन एक oxidation का और एक reduction का तो पहला जो step सिखाया था दोनों हाफ रिक्षन को separately लिख लिजिए चलो भाई लिखते हैं लिख दिया I2 से I- में गया reduction हाफ हुआ इसी तरह से यह जो I2 है और यह I- 3 माइनस में गया तो यह oxidation हाफ गया दोनों हाफ रिक्षन में पहले H और O को छोड़ करके जितने भी atoms हैं उसको balance कर लो कौन सा atom बच गया? Iodine तो Iodine के दो atom यहाँ पर है यहाँ एक atom है दो से multiply कर दिया Iodine का atom balance हो गया तो यहाँ पर तो oxygen है नहीं यहाँ पर count करो 6 oxygen के atoms को balance करने के लिए water का molecule का help लेते हैं तो water का molecule कि दर एट करोगी? जिधर के oxygen कम है तो 6H2O का molecule हमने एट कर दिया जिससे कि 6 oxygen का atom आपका balance हो गया तो oxygen balance हो गया iodine balance हो गया balance हब करेंगे हम लोग hydrogen के atom को किससे? पहले यह सिखाया है तो medium basic लेकिन पहले इसको ऐसे balance करेंगे जैसे कि पूरा reaction acidic medium में ही हो रहा हो तो hydrogen atom को H plus balance करेंगे काउंच करो hydrogen atom? 6-12 इसमें तो है यह नहीं है hydrogen तो छे दोन आप 12 12 H plus atom आपको लिख देना है right hand side में तो सारे atom balance हो गए फिर एकला जो अस्टेफ है electron को balance करते हैं electron को balance, electron charge को balance करते हैं अब charge को balance करने के लिए electron का help लेते हैं तो यहां count करो यहां पर तो कोई charge नहीं है यहां दो negative है तो दो negative right hand side में अगर है तो left hand side में भी दो negative होना चाहिए इसके लिए हमने दो electron left में लिख दिया तो दो electron का transfer हुआ charge balance हुआ पहले बाले में दुसरे में charge को का उन्च करो यह neutral molecule यह भी neutral molecule यानि left hand side में कोई charge नहीं है right hand side में charge को का उन्च करते हैं एक पर एक negative दो पर दो negative रफ में ऐसे लिख लोगी दो negative और 12 positive मिल करके 10 positive बना right hand side में और left में neutral है तो right hand side में भी overall charge neutral ही होना चाहिए कोई charge नहीं होना चाहिए तो 10 positive को neutralize करने के लिए आप सोचो कितना electron add करना पड़ेगा तो 10 electron इसमें आपको add कर देना है तो 10 electron यदि आपने add कर दिया तो charge आपका पहले और दूसरे दोनों में balance हो गया electron का transfer बराबर होना चाहिए जितना oxidation में electron का loss हुआ उतना ही reduction में electron का gain होना चाहिए अभी बराबर है क्या बराबर नहीं है यहाँ 2 electron यहाँ 10 electron दोनों का LCM लो 10 और 2 का कितना होगा 10 तो दोनों को 10 कर दो कैसे करो भाई यह तो already 10 है कुछ करने के जुरत नहीं है लेकिन यहाँ आपर electron का transfer है वो दो है इसको 10 करने के लिए पूरे reaction में multiply करना पड़ेगा 5 से तो यह तो यहाँ से एक i2 यानि 6i2 हुआ प्लस 6H2O लेफ्ट हैंड साड में राइट हैंड साड में electron का transfer कैंसिल हो चुका है पांदोना 10 10 I- प्लस 2 I-3 माइनस और प्लस 12 H+. यह reaction aesthetic medium में balance हो गया लेकिन यह तो aesthetic medium में हुआ तो यही तो सिखारों को पहले ऐसे बैलेंस करोगे जैसे कि यह reaction aesthetic medium में ही हो रहा हो अब इसके बाद जो step है वो ध्यान सो देखो बड़ा इस्टेप है जितना एज़ प्लस आपका आया बैलेंस्ट केमिकल रियक्षन में रिडॉक्स रिक्षन में यह तो बाए यह तो दाएं उतना ही o h m i n dhy ju n ha उतना ही o h m i n right में भी add कर दना है और left में भी add कर दना है 22 q aya 12 h plus आया तो इतना ही o h r aare right hand side में भी add कर दीजे और left hand side में bい add कर दीजे और व दूरे eden 12 o h kur dhy ju left में भी और right में भी ग्रीक्षन भी रह गया ना भाई लेकिन उसका फाइदा मिला क्या फाइदा मिला जिस साइड में H पलस और OH माइनस एक ही साइड में है उन दोनों को कम्बाइन करके वाटर का मॉलेक्यूल बना लो तो वाटर का मॉलेक्यूल बन गया 12H2 और फिर वाटर के मॉलिक्यूल को एक साड में ले जाओ इधर में 6H2 है उधर में 12H2 है उधर 6H2 हो जाएगा तो 6H2 और राइट हैंड में आ जाएगा और फिर येक्शन को फिर से लिखते हैं तो यह हो जाएगा 12OH- प्लस 6I2 वाटर को राइट हैंड साड में ले जाओ यह हो जाएगा 10I- प्लस 2Io3- हैंड प्लस 12H2O-6H2O दा इसकल तो 6H2O अब फाइनली यह भी एक बार देख लो कि सारा चार्ज बैलेंस है कि नहीं इधर में 12 निगेटिव है और इधर में 10 और 12 निगेटिव है चार्ज बैलेंस है आटम को भी कॉंट कर लो औक्स आयोडीन के छेदूना 12 आयोडीन है औ और हाइडोजन जितने भी आटम सबको कॉंट कर लो बैलेंस है कि नहीं और यदि अस्टोइक को मेंटिक कॉफिसेंट यदि कुछ कॉमन हुआ उसको कैंसिल और भी करो 12 है 6 है 10 है 2 है 6 है कुछ कॉमन ज़रा रहा है दो कॉमन है तो दो अगर हम कॉमन निलेंगी तो यह हो ज इक्षन है फाइनली बेसिक मीडियम में आपका बैलेंस हो गया अब अब आपके पास एक्षन में इस प्लस नहीं बलकि वह इस माइनस है तो